Hello everybody, मिर नाम है विपिन भाउगना, आप देख रहे हैं Back Ventures Classes, आज हम बात करेंगे World Most Expensive Currency Bitcoin, जिसकी शुरुआत हुई थी 2009 में Mr. Satoshi Nakamutu तवारा, तो चली शुरू करते हैं, क्या है Bitcoin, Bitcoin एक ऐसी currency है, एक ऐसी virtual currency है, ना ही से आप देख सकते हैं, ना ही से आप चू सकते हैं, आ आपको मेरे को Bitcoin ट्रांसफर करने, आप electronically मुझे ट्रांसफर कर दीजिए, Simple Language में अगर मैं आपको बताने की कोशिश करूँ, तो आप देखेंगे ये example, आप अगर मेरे से ये device खरीदना चाहते हैं, तो ये device खरीद लीजिए, और बदले में मुझे क्या ट्रांसफर कर दीज तो आपने देखा, ये currency का काम कर रहे हैं, एक normal currency और Bitcoin में फरक क्या है, ध्यान से देखेंगे आप, ये है मेरे हाप में Indian 100 रुपीज, ये एक normal currency है, जो आपके पास भी होगा, अब इस 100 रुपीज की value कौन तैय करता है, Indian government तैय करती है, इसकी value 100 रुपीज क्यों है, क्योंकि Indian government ने इसमें वादा कर रखा है, कि इस note की value 100 रुपीज है, तो सब को विश्वास है, कि इस note की value 100 रुपीज है, हम कोई भी समाय से खरीदें, और 100 रुपीज दुकानदार को दे देते हैं, Bitcoin में क्या है, Bitcoin में ऐसी कोई central authority है ही नहीं, ये decentralized currency है, ये आपके और मेरे विश्व पर depend करती है, कि मुझे अगर Bitcoin पर विश्वास है, तो आप में इसे Bitcoin ले लिजी और आपको विश्वास है, तो आप में को दे दीजे Bitcoin, तो देखा आपने Bitcoin होता क्या है, तो आज हम सीखेंगे main concept कि Bitcoin इंडिया में कैसा खरिदा जाता है, तो चली शुरू करते हैं, इंडिया म नाम की एक application उसे download कर लेंगे, ZEP पे Bitcoin इंडिया, अब इसे open करेंगे, install करने के बाद open करेंगे, जब आप ZEP पे नाम की application डाउनोड करेंगे, तो आपसे वो verification करने के लिए कुछ details मांगेगा, आपका नाम मांगेगा, आपका phone number मांगेगा, email ID मांगेगा, bank details मांगेगा, pen card मा ऐसे है, ध्यान से देखिएगा screen पे, आपको पहले तो amount deposit कराना पड़ेगा, आप deposit पे click करेंगे, deposit पे click करेंगे, तो आपकी screen पे कुछ ऐसे options आएंगे, तो आप पहले option पे click करेंगे, click करने के बाद, आप यहाँ पे amount भरेंगे, कितने amount के आप Bitcoin खरिदना चाते हैं, मतलब आप कितने amount is wallet में जमा करना चाते हैं, जैसे हम और other किसी भी wallet में जमा करते हैं, वैसे इसमें भी जमा करते हैं, हमने मालो, 2000 रुपीज deposit करना है, उसके बाद हमने next का बटन दमाना है, next का बटन जब हम दबाएंगे, तो आपके सामने एक ऐसी screen आएगी, यह सारी details आपको अपने net banking में as a beneficiary save कर देनी है, जैसे beneficiary जैसे हम add करते हैं, वैसे आप इसको add कर देंगे, उसके बाद के steps आपको पता लग जाएंगे, एक बार जब पैसा deposit हो जाए, फिर आपको screen कुछ ऐसे दिखेगी, ध्यान से देखिएगा, screen ऐसे दिखेगी आपको, buy, sell, दो option 143 rupees, तो आप bid लगाएंगे, कि मैं 11 lakh पे खरीदना चाहता हूँ, या current price भी खरीदना चाहता हूँ, आप कितने की भी bid लगा सकते हैं, अगर वो उस दिन आ जाता है price उतने पे, तो आप easy automatically purchase कर लेंगे bitcoin, आप देखेंगे, मैं 11 lakh की bid लगा रहा हूँ, कि मुझे 11 lakh रुपे म मेरे पास, आप देखेंगे screen पे 0.00090909 पे bitcoin इतनी quantity मेरे पास आ जाएंगी, मैं confirm bit option दबाऊंगा, फिर वो आपसे आपका password मांगेगा, password मांगने के बाद आप password दबाईए, फिर आपकी bid लग जाएगी, आप screen पे देखेंगे, your order is executed, it will be executed when we find a matching offer, accept कर लिया है उन्होंने मे bitcoin मेरा automatically purchase जाएगा, अब वैसी हमें sell करना है, तो sell कैसे करेंगे, screen को में वापिस लेके आजाता हूँ, आप दुबारा bit पे जाएंगे, अब आप ask, यानि कि sell का button दबाएंगे, sell का button दबाने के बाद आप यहाँ पे rate लिखेंगे, कि आप 11,50,000 पे transfer करना चाहते हैं, और कि rate पे आप bitcoin को sell करना चाहते हैं, उसके बाद आप confirm order कर देंगे, तो bitcoin आपका easily sell हो जाएगा, यह आपको decide करना है कि कितने भी खरीदना है, और कितने भी bitcoin बेजना है, अच्छा, अगर आप profit margin का पता लगाना चाहते हैं, तो वो भी तरीका है, बड़ा easily, इसके लिए आपको क पेंसिल लेके बैठना पड़ेगा, तहां से देखेगा, आप suppose, 11,00,000 रुपे में bitcoin खरिदना चाहते हैं, अब कितने के bitcoin खरेना चाहते हैं, मालनो आप 5000 के bitcoin खरना चाहते हैं, यह कि मैं suppose, एक ग्जामपल बता रहा हूँ था कि आपको profit margin का पता लगेगे, कितने profit margin में हमार 000-454545 bitcoin मेरे पास आ जाएंगे, कितने के bitcoin खरीदे आपने, 5000 रुपे के bitcoin आपने खरीद लिये, अब आप देखेंगे, sell पे जाएंगे और देखेंगे, कितने rate पे आप इसे बेचना चाहते हैं, 11,00,000, 5000 पे एक dummy figure लिए आए, कि अगर 5000 रुपे बढ़ जाता है bitcoin, तो मुझे कितने रुपे का फाइदा होगा, मैंने कितनी quantity bitcoin के खरी दी है, वो मैंने no down करी थी, 0.00454545 तो आप देखेंगे अपनी screen पे, 5000 रुपे के हमने bitcoin खरी दे थे, अगर हम उसे 50,000 रुपे बढ़ने पे बेचेंगे, तो उनकी value कितने दिख रही है 5,227 रुपे, यानि 5,000 के investment पे हमें 227 रुपे का profit हो जाएगा bitcoin पे यह profit देखने में छोटा लग रहा है, क्योंकि मैंने एक छोटा amount लिया है, आप कितने भी amount के bitcoin खरी सकते हैं, it's depend on the, आपका wallet का balance, तो ठीक है आपने देखा profit margin क्या होता है, bitcoin कैसे खरीदते हैं, कैसे sell करते हैं, अच्छा, make sure मैं आपको बता दूँ, मेरा personal investment bitcoin पे नहीं है, और आपको एक fact की बात बता दूँ, जब पहली बार transaction हुआ था bitcoin में, तो US में एक pizza के बदले में 10,000 bitcoin transfer किये गए थे, वीडियो अच्छा लगा हो तो शेर और लाइक ज़रू कीजिए, बेल आइकन दबाएकर सब्सक्राइब करना मत भूलिए, तब तक के लिए, बाबाए, टाटा,